क्या ये बात सच है? क्योंकि कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार को महागठबंधन की तरफ से ऑफर आ रहा है और ये खबरें काफी ज्यादा चल रही हैं कि अभी ही सरकार गिर जाएगी, तो इस पर क्या कहेंगे? क्या वाकई सरकार गिरेगी और तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री होंगे? क्योंकि नीतीश कुमार पिछले 18 सालों से मुख्यमंत्री।
देखिए, ठीक कहा कि तीन पर जो है सांसद बन गए हैं वो लोग और उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया।
बिल्कुल।
चौथा रुपौली का नाम लिया आपने, यहाँ पे एक पांचवा भी है।
हम्म।
पांचवा है देखिए जहानाबाद से सांसद बने अभी सुरेंद्र यादव।
एक और सवाल होगा आपसे कि ऐसे में पप्पू यादव किसकी सपोर्ट करेंगे, क्या लगता है?
हाँ बिल्कुल, पप्पू यादव बदला जरूर लेंगे, ये एक मौका है उनके पास बहुत अच्छा। फिलहाल वो सांसद हैं पूर्णिया से और अब उन्हीं के सांसदी के अंदर में विधानसभा क्षेत्र है रुपौली, उसमें चुनाव है। डीए और इंडिया में लड़ाई थी और निर्दलीय बाजी मार गया, तो ऐसी ही संभावना रुपौली पर भी अब की बार होती हुई नजर आ रही है।
जी।
देखिए मानसी, बिहार में दो सौ तिरालीस सीटें हैं और 122 जो है वो मैजिकल नंबर है।
अच्छा, यानी कि 243 कुल मिलाकर बिहार की सभी सीटें हैं और 122 मैजिकल नंबर है।
हाँ, 22 सीट जो है मैजिक नंबर।
फिर भी रोहिणी आचार्य भी सिंगापुर लौटते वक्त कुछ बयान देकर गई हैं।
हाँ बिल्कुल, और रोहिणी आचार्य बोली कि चाचा आशीर्वाद दे दें तो क्या दिक्कत है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC 24 और मैं हूं आपके साथ मानसी पांडे। देश में लोकसभा का चुनाव खत्म हो गया है, बिहार में विधानसभा चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी गई है। लेकिन ऐसे में आपको बता दें कि बिहार के तीन विधायकों ने इस्तीफा दे दिया है, जिसमें जीतन राम मांझी, सुधाकर सिंह और सुदामा प्रसाद शामिल है। तो इन तीनों के इस्तीफा देने के बाद ये सभी विधानसभा सीट फिलहाल के लिए खाली हो गई है, लेकिन अभी तक इन तीनों सीट पर उपचुनाव की घोषणा नहीं की गई है। लेकिन बिहार का एक विधानसभा सीट है रुपौली विधानसभा सीट, जिसमें चुनाव होना है और चुनाव आयोग ने इसकी तारीख का भी ऐलान कर दिया है। लेकिन आपको बता दें कि राजद से बीमा भारती को वहां से विधायक के लिए चुनाव लड़ने की बात कही जा रही है। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। बीमा भारती लोकसभा चुनाव में पूर्णिया से राजद की प्रत्याशी बनाई गई थी। उन्होंने लोकसभा चुनाव के ठीक पहले जदयू तोड़कर राजद में शामिल हुई थी और पूर्णिया से लोकसभा के चुनाव में बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा। ऐसे में बात हम विधानसभा चुनाव की करेंगे। आशीष, क्या लगता है कि ये तीन सीट जो खाली हो गई हैं तो टक्कर तो काफी अच्छा है, राजद भी अपने प्रत्याशी उतारेगा, तेजस्वी यादव को सीएम बनाने की बात कही जा रही है, क्या लगता है इस पर?
देखिए मानसी, सबसे पहले तो जो उपचुनाव होने हैं वो आपने ठीक कहा कि तीन पर जो है सांसद बन गए हैं वो लोग और उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया।
हम्म। बिल्कुल।
चौथा रुपौली का नाम लिया आपने, यहाँ पे एक पांचवा भी है।
हम्म। हम्म।
पांचवा है देखिए जहानाबाद से सांसद बने अभी सुरेंद्र यादव, तो वो बेलागंज से वहाँ से विधायक थे, लेकिन अब वो जहानाबाद से सांसद बन गए हैं।
जी। हम्म।
तो अभी तक उन्होंने अपना इस्तीफा जो है विधानसभा की सदस्यता से नहीं दिया है, लेकिन मुझे लगता है कि एक महीने के अंदर में वो भी दे देंगे। तो जो पाँच विधानसभा सीटें हैं फिलहाल वहाँ पर उपचुनाव जो है वो होंगे।
हम्म।
अब ऐसे में देखिए रुपौली जो विधानसभा है इसका आपने ठीक कहा कि 10 जुलाई को जो है चुनाव होने हैं, घोषणा हो गई है चुनाव आयोग की तरफ से।
होने हैं जी।
और यहाँ से जो प्रत्याशी हैं एनडीए की तरफ से वो निर्धारित भी हो गया है।
अच्छा।
राजद की ओर से अभी ऊहापोह की स्थिति में है, अभी समझ नहीं आ रहा है कि किसको उतारा जाए। वैसे तो सब क्लियर है ही, आपने ठीक कहा बीमा भारती की संभावनाएं ज़्यादा हैं, लेकिन वहाँ से अवधेश मंडल जो हैं कांग्रेस के, वो भी चाह रहे हैं कि वहाँ से उनको सीट मिल जाए।
बिल्कुल। सीट मिल जाए जी।
और उधर भाकपा जो लेफ्ट पार्टियां हैं, कम्युनिस्ट पार्टी, उस वो भी अपनी जो है मांग कहीं ना कहीं दबी कुचली आवाज़ में रख रहे हैं कि क्योंकि वहाँ से दो बार, पिछले दो बार का जो प्रदर्शन रहा है भाकपा माले के कैंडिडेट का, वो अच्छा रहा है।
जी।
अब बात करते हैं मानसी की रुपौली में जिस तरीके से अवधेश कुमार मंडल को जो है टिकट देने की बात कही जा रही थी राजद की ओर से, तो वही एनडीए ने अपने तरफ से कालधर प्रसाद मंडल का उम्मीदवारी तय किया है।
हम्म। जी।
अब लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की ओर से एक व्यक्ति है जिसका नाम है शंकर सिंह।
हम्म।
शंकर सिंह पहले उसी पार्टी में थे, लेकिन दो दिन पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया, इसका हवाला देते हुए, क्योंकि वो बहुत दिनों से इंतजार भी कर रहे थे कि उनको वहां से चुनाव लड़वाया जाएगा, लेकिन एनडीए चूंकि गठबंधन धर्म का पालन है तो चिराग पासवान तो अपना प्रत्याशी उतार नहीं सकते हैं।
जी।
तो ऐसी स्थिति में शंकर सिंह ने निर्दलीय पर्चा भर दिया है।
हम्म।
और शंकर सिंह की मानसी जब आप बैकग्राउंड देखेंगे तो भले ही वो हारे हों, लेकिन हर बार जो उनका वोट बैंक रहा है वो प्रतिशत बहुत अच्छा रहा है।
जी।
आप किसी भी चुनाव में देखिए तीस हजार चालीस हजार ऐसे एक अच्छा टक्कर उन्होंने बीमा भारती को पिछले चुनाव में दिया है।
आशीष, एक और सवाल होगा आपसे कि ऐसे में पप्पू यादव किसकी सपोर्ट करेंगे, क्या लगता है?
हाँ बिल्कुल।
क्योंकि आ, कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव के दौरान जो कि पप्पू यादव के साथ जो भी हुआ है, राजद ने जैसा किया या फिर कांग्रेस ने जो भी किया है, किसी से छुपा नहीं है, तो क्या लगता है कि इस बार पप्पू यादव बदला ले लेंगे?
देखिए मानसी, पप्पू यादव बदला जरूर लेंगे, ये एक मौका है उनके पास बहुत अच्छा। फिलहाल वो सांसद हैं पूर्णिया से और अब उन्हीं के सांसदी के अंदर में विधानसभा क्षेत्र है रुपौली, उसमें चुनाव है, तो ये तो जाहिर सी बात है कि पप्पू यादव की पकड़ तो है।
हम्म।
अब ऐसे में देखिए कि पप्पू यादव बीमा भारती का साथ नहीं देंगे।
अच्छा, यानी राजद का साथ नहीं देंगे।
हाँ नहीं, राजद का साथ वो दे भी देते वो एक अलग बात है, लेकिन बीमा भारती अगर प्रत्याशी बनती है तो कोई संभावना ही नहीं है, क्योंकि बीमा भारती की वजह से ही तो पप्पू यादव को इतना रोना धोना पड़ा चुनाव जीतने के लिए, है कि नहीं?
जी। हम्म, हम्म।
तो ऐसी स्थिति में और जो कालधर प्रसाद मंडल हैं एनडीए की तरफ से, क्योंकि ये कांग्रेस की ओर अपनी जो है झुकाव रखते हैं, तो ऐसी स्थिति में ये कालधर प्रसाद मंडल का भी साथ नहीं देंगे, तो शंकर सिंह का साथ देते हुए नजर आ सकते हैं।
हम्म।
और मानसी दो दिन पहले जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी शंकर सिंह ने, तो उसमें उन्होंने पप्पू यादव को ही अपना माई बाप बताया, गुरु बताया। तो ऐसी स्थिति में लग रहा है सीधा सीधा कि पप्पू यादव जो है वो शंकर सिंह का साथ देंगे। और कैसे हुआ मानसी की एनडीए और इंडिया में लड़ाई थी और निर्दलीय बाजी मार गया, तो ऐसी ही संभावना रुपौली पर भी अब की बार होती हुई नजर आ रही है।
जी। तो क्या आशीष, अब एक सवाल करना चाहूंगी कि बिहार में 2025 में विधानसभा का चुनाव है, तो विधायक की कितनी मैजिकल नंबर होने चाहिए जिसमें कि वो पार्टी अपनी सरकार बना ले? और बात अगर जदयू की करें, राजद की करें, तो किसके पास कितनी सीटें हैं और कितने विधायक चाहिए होंगे 2025 में जीतने के लिए?
देखिए मानसी, बिहार में दो सीटें हैं और 122 जो है वो मैजिकल नंबर है।
अच्छा, यानी कि 243 कुल मिलाकर बिहार की सभी सीटें हैं और 122 मैजिकल नंबर है जो सरकार बनाने के लिए चाहिए।
हाँ, 22 सीट जो है मैजिक नंबर है, जिसके पास 122 आ गए वो सरकार में अपनी दावेदारी पेश कर सकते हैं।
तो क्या नीतीश कुमार के पास है अभी और 25 में होने क्या होगा?
नहीं, बिल्कुल देखिए, नीतीश कुमार एनडीए की ओर हैं और अभी एनडीए के 134 उम्मीदवार हैं। मानसी 2025 का छोड़िए, कई लोग तो ऐसा भी मान रहे हैं कि अभी ही सरकार गिर जाएगी।
अच्छा, अभी सरकार गिर जाएगी, क्या ये बात सच है? क्योंकि कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार को महागठबंधन की तरफ से ऑफर आ रहा है और ये खबरें काफी ज्यादा चल रही हैं कि अभी ही सरकार गिर जाएगी, तो इस पर क्या कहेंगे? क्या वाकई सरकार गिरेगी और तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री होंगे? क्योंकि नीतीश कुमार पिछले 18 सालों से मुख्यमंत्री हैं।
देखिए देखिए मानसी, जो सरकार है वो नीतीश कुमार के बगैर पासा पलटे भी कुछ संभावनाएं हैं कि गिर सकती हैं।
हम्म।
मैं आंकड़ों के हिसाब से समझाता हूं। फिलहाल जो बिहार विधानसभा है इसमें 134 सीटें एनडीए की ओर हैं।
अच्छा, पहले से है 134।
हाँ, और 109 सीटें जो हैं वो अ, इंडिया गठबंधन की ओर हैं।
हम्म। जी।
इस 134 में मानसी दो बागी विधायक कांग्रेस के हैं और इसी चौंतीस एक सौ चौंतीस सीट में चार बागी विधायक आरजेडी के हैं।
हम्म। ठीक है।
आपने देखा होगा नीलम देवी किस तरीके से आई इधर।
हम्म। हम्म।
फिर उसी के साथ साथ तो ऐसी स्थिति में छह जो विधायक हैं ये तो बागी हैं बीजेपी की ओर और 109 उधर पहले है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
अब ये अगर उधर चले जाते हैं तो 109 और प्लस 6 ये हो जाता है 115।
हम्म। पंद्रह।
अब ऐसी स्थिति में देखिए कि जो दो सीटें हैं जहां पर अभी उपचुनाव होने हैं, चाहे वो इमामगंज की सीट हो जहां से जीतन राम मांझी लड़े थे, और एक जो जनता दल यूनाइटेड में रहते हुए बीमा भारती ने रुपौली सीट जो जीता था, अगर ये दोनों सीट पर भी उपचुनाव में आरजेडी जीत जाती है तो यानी कि पांचों में से पांचों सीटें अगर आरजेडी जीत जाती है तो ऐसी स्थिति में जो कुल संख्या हो जाएगी बागियों को मिला करके वो 117 हो जाती है, और मैजिकल आंकड़ा मैंने बताया 122।
हम्म। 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 एक सौ एक सौ बाईस।
तो ऐसी स्थिति में lalu prasad yadav तो चुप नहीं बैठेंगे, क्योंकि
एन वक्त वक्त पे और आखिरी टाइम पर वो कुछ कर ही देंगे।
क्योंकि लालू इज द बॉस, सब कोई जानते हैं, राजनीति के मंझे खिलाड़ी हैं lalu prasad yadav.
ये
तो वो पांच जो विधायक हैं वो तोड़ सकते हैं और ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार के सरकार पर संकट है। लेकिन मानसी, इसकी संभावनाएं बहुत कम हैं, क्योंकि अगर lalu prasad yadav तेज हैं तो यहाँ तो नीतीश कुमार खुद एक मंझे खिलाड़ी हैं, 18 साल से ऐसे ही थोड़ी कुर्सी पर बैठे हुए हैं।
कम है। तो फिर नीतीश कुमार भी हैं।
आप देखिए तो इस तो लोकसभा चुनाव में इतना स्थिति मजबूत कर लिए हैं कि किंग मेकर हो गए हैं, मोदी की सरकार के बहुत अहम कड़ी हो गए हैं।
बिल्कुल।
लोग कह रहे हैं बैसाखी नीतीश कुमार की दी हुई है। तो ऐसी स्थिति में जो है संभावनाएं फिलहाल कम हैं चुनाव से पहले सरकार गिरने की। हाँ, लेकिन कोशिश में लगे हुए जरूर हैं। और नीतीश कुमार को आपने कहा कि किस तरीके से बात करने की कोशिश की जा रही है, तो बात करने की कोशिश मानसी बिल्कुल सही है और ये सबने देखा है।
बिल्कुल।
जब वहाँ पर चुनाव हो रहा, जब वहाँ पर चुनाव के नतीजे आ गए लोकसभा के, तो दिल्ली जब जा रहे थे तो दोनों एक ही प्राइवेट जेट से गए थे।
साथ गए। और अभी अभी रोहिणी आचार्य भी सिंगापुर लौटते वक्त कुछ बयान देकर गई हैं।
हाँ बिल्कुल, और रोहिणी आचार्य बोली कि चाचा आशीर्वाद दे दें तो क्या दिक्कत है, तो ऐसे में आशीर्वाद दे दें क्या, वो तो आशीर्वाद आप लोग मांग ही रहे हैं।
और tejashwi yadav भी अक्सर कहते हैं कि अभी खेला हुआ नहीं है, असली होना बाकी है, देखते जाइए क्या क्या होता है।
tejashwi yadav का ये बयान तो सबसे ज्यादा हिट था मानसी, जब वो साथ में जा रहे थे, और ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं नीतीश कुमार से संपर्क जो है वो सचमुच साधा जा रहा है।
हम्म। मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि 2025 के विधानसभा में वो चुनाव लड़ेंगे एनडीए के साथ में ही, लेकिन उसके बाद क्या होगा ये कुछ कहा नहीं जा सकता।
हाँ बिल्कुल, देखिए मानसी, ये बात एकदम सत्य है कि नीतीश कुमार अभी चुनाव जो लड़ेंगे वो एनडीए के साथ ही लड़ेंगे, क्योंकि नीतीश कुमार को पता है कि फिलहाल उस ओर जाने से कोई फायदा नहीं है। हाँ, क्योंकि नीतीश कुमार अगर 25 के विधानसभा चुनाव में कमबैक कर लेते हैं, क्योंकि अभी वो एक मजबूत पक्ष है बीजेपी की तरफ, तो कमबैक अगर कर लेते हैं तब अगर वो पाला बदलेंगे तो उनके फायदे में ज़्यादा होगा, है ना। ऐसी स्थिति में पाला बदलेंगे तो वो ज़्यादा सही रहेगा। तो नीतीश कुमार भी इस चीज़ को भाप रहे हैं और नीतीश कुमार ये भी जानते हैं मानसी कि पाला बदलने से क्या फ़ायदा है, उनको नुकसान ज़्यादा है, केंद्र से मदद भी नहीं मिल पाएगी और सम्मान किसको कितना मिलेगा आप सीटों के हिसाब से देखिए ना। अ, इंडिया गठबंधन की ओर में ऐसे ऐसे भी लोग हैं जिनकी 99 सीटें हैं, कांग्रेस, सपा 37 सीटें हैं, तो जिनके पास संख्या बल ज़्यादा है उनको ज़्यादा सम्मान मिलेगा या नीतीश जी को ज़्यादा सम्मान मिलेगा? 12 ही वि-, सांसद हैं इनके। तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार का इधर देखिए कितना, अ, जो है सम्मान मिल रहा है, पैकेज भी मिलने के आसार हैं, तमाम कामकाज को लेकर के अभी प्रधानमंत्री मोदी भी आएंगे, तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार का इधर रहना जरूरी है। और मुझे लगता है कि विधानसभा चुनाव से पहले तो कुछ नहीं हो रहा है, उसके बाद कुछ भी हो सकता है।
उसके बाद कुछ भी हो सकता है, शायद tejashwi yadav भी सीएम बनाए जा सकते हैं।
तेजस्वी यादव, देखिए मानसी, मुझे नहीं लगता है कि नीतीश कुमार अभी इस मूड में है कि सीएम बनाए किसी को भी, क्योंकि अगर ऐसा होता तो फिर नीतीश कुमार जो है वो इंडिया गठबंधन की ओर से जब उप प्रधानमंत्री का ऑफर आया तो उस ओर चले जाते।
हम्म, तो चले जाते,
लेकिन नीतीश कुमार को इस बात का पता है कि केंद्र से ज़्यादा पकड़ जो है वो राज्य में रखना जरूरी है, और नीतीश कुमार तो हर बार प्रूव किए हैं इस चीज़ को कि उनको मुख्यमंत्री का पद चाहिए ही है ना, जब जब वो पलटी मारे हैं, है ना।
बिल्कुल
तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार अभी तेजस्वी यादव को कहीं भी मुख्यमंत्री बनाने के मूड में नहीं है।
नहीं है। चलिए देखते हैं क्या होता है। तो ऐसे में देश में लोकसभा 2024 का चुनाव अभी अभी खत्म हुआ है, लेकिन बिहार में 2025 में विधानसभा के चुनाव है और कई बार ये भी कहा जा रहा है कि हो सके तो विधानसभा चुनाव बिहार में भी इसी साल दिसंबर तक हो सकता है, ऐसा लगातार कहा जा रहा है।
मानसी, ये, ये बात उठाई जा रही थी बार बार, नीतीश कुमार भी चाह रहे थे कि मेरा पकड़ मजबूत है, लगे हाथ गंगा में पार हो जाए जाए, लेकिन, लेकिन मानसी जो कामकाज अभी देखने को मिला है, जो समीक्षा बैठक थी अभी कुछ दिनों पहले, तो इसमें नीतीश कुमार ने एक बात कही कि जो जो डेवलपमेंटल वर्क एक साल के अंदर में हो सकता है इसको निपटाओ।
ये भी इसी बार, हाँ, और विधानसभा चुनाव भी हो जाए, निपटाओ,
तो ऐसी स्थिति में मानसी लग रहा है कि चुनाव मध्यवर्ती नहीं करवाए जाएंगे, क्योंकि नीतीश कुमार चाह रहे हैं कि ठीक है सरकार चल रही है, चलने दीजिए, आराम से जो जो काम निकाल सकते हैं।
जल्द हो, हाँ
आपने देखा होगा रिक्तियां निकलनी शुरू हो गई हैं, तो ये वैकेंसियां निकल रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि नीतीश कुमार एक साल में अपना, अपने आप को अभी और प्रूव करेंगे, मजबूत करेंगे, आराम से चुनाव 25 में जो होना है वो होगा, ऐसी ही संभावनाएं हैं।
बिल्कुल, वैकेंसी रोज आ रही है, मजबूत करना चाह रहे हैं।
जल्दी में चुनाव करवाने के थे नीतीश कुमार, लेकिन अब नहीं है, समीक्षा बैठक के बाद से ये चीज तय हो चुका है।
जी, तो 2025 के विधानसभा चुनाव की तैयारियां जोरों शोरों पर चल रही है, क्योंकि लोकसभा चुनाव खत्म हो गए हैं और अब सबकी निगाहें बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव पर है। लगातार बिहार में वैकेंसियां निकल रही है। हेल्थ डिपार्टमेंट की बात करें, आज आज ही आज एक खबर आई है कि राजस्व विभाग में भी जल्द ही वैकेंसियां निकलने वाली है। तो जैसे वैकेंसी निकल रही है, इसको देखकर तो यही लग रहा है कि 2025 की तैयारी शुरू कर दी गई है। ऐसे में बड़ी अपडेट कह लीजिए या बड़ी खबर कह लीजिए, वो ये है कि फिलहाल तीन विधायकों ने इस्तीफा तो दे दिया है, ये तीन सीट खाली हो गई है। एक विधानसभा क्षेत्र बिहार है जहां पर रुपौली है, जहां पर चुनाव होने हैं। ऐसे में अगर ये तीन चार सीट पर उपचुनाव होंगे तो राजद अपने प्रत्याशी उतार सकता है और अगर राजद चुनाव जीत जाती है तो कुल मिलाकर, जैसा कि आशीष ने अभी बताया है, राजद के पास सब कुछ मिलाकर 117 विधायक होते हैं।
एक सौ सत्रह सीटें,
तो जब 117 विधायक हो गए तो बाकी के बचते हैं पांच विधायक।
पांच विधायक।
तो पांच विधायक अपने पाले में करना lalu prasad yadav के लिए कोई बड़ी बात है नहीं। अगर ऐसा हो गया तो क्या पता उपचुनाव में ही सरकार गिर जाए और शायद tejashwi yadav मुख्यमंत्री बनाए जाए। हालांकि राजनीति है, सटीक कुछ भी कह पाना मुश्किल है। जो होगा आपको जरूर बताएंगे। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ एनबीसी 20।